दब्बें की हालत मैंसे बहुत नाजुक मिजाज है जो फिलिपकार्ट ने भेज़ा है आज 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 आपका वाही लेकर आए जबरदस्त वाले रहतरीन लैप्टॉप की अन्बॉक्सिंग तो ये लैप्टॉप मैंने फिलिपकार्ट से और करके मंगवाया है तो फटा फट से फिलाग खड़ा कर आए बहंकर खड़ा कर आए तब्बें की हालत मैंसे बहुत नाज तो मिजाल है जो फिलिपकार्ट ने भेजा है तो फटा फट से दब्बे में से निकालते हैं लैप टॉप पर उसमें निकालते हैं लैप्टॉप और आप लोगों को चल्दी सब तर्शन कराते हैं क्या बहतरीन चीज मंग है फिस शांदार वाले लैप्टॉप की अन्बॉ मुशूर्ती दार होते हैं तो जी यह निगला डिब्बे में डिब्बा इस साइड में लैप्टॉप की डीडेल्स कहां से बना कहां से आया और उसके रावा दूसरे साइड में जो है लैप्टॉप का मॉडल सीरियल नमबर एड्सेक्टरा की डीटेल्स लैप्टॉप को निगालते हैं बाहर दब्बा खोलते के साथ ही सबसे पहली चीज जो एसुस का लोगो है इन सर्च आफ इंक्रेडिबल वो दिखाई देता है उपर वाले पोर्शन में कुछ नहीं है दब्बा खाली है सिरफ ब्रैंडिंग और एक डिजाइन के लिए उन्हो फिर दूसरी साइड में इसका आता है केबल और चार्जिंग एडाप्टर विच इस ए 45 वाट फास्ट एनफ एडाप्टर आइधिंग सो चार्ज करने पता चले रहा है बागी दब्बा खाली भाई और कुछ नहीं आता इसमें तो इसको भी रखते है साइड में अब आती ह हैं जो सुन्दर प्यारा सा लैप्टाप वो कि इस टाइप का दिखाई देता है इतना स्लीक सा पीछे आते हैं इसके एर वैंट्स बाकि की चर्चा्रा आमने सामने से करें ना एक है दो जी बाकी की चर्चा मेरी में संसरो पाल लहर मार के जा रहे हिए या इस पाड़ाने पड़े जाए कि पीछे की साइड में इसमें अ मेंट साल पी पूलिंग पने में लेफ्ट साइड ने से के आते हैं दो USB port with LED lights जो कि power connected है या बैटरी चल रही है उसके बारे बताता है right side में इसके आता है power adapter port, एक USB port, HDMI port, Type-C port, which is a good thing, एक 3.5 mm jack जो कि आपका mic या headphone दोनों का काम करेगा, आपको mic लगाना है, माइक यूज कर सकते हो, headphone लगाना है, inbuilt mic वाला, वो भी इसके साथ आपका चलता है, फिर इसमें आता है microSD, card reader, another good part, पीछे की side में इसमें कुछ नहीं है, खास सब अंदर ताम जाम इसके covered है, नीचे के front area में दो speaker के grills है, जिसकी sound quality भी हम check करेंगे, उसके अलावा बाकी सब चीज की अगर बात करें तो इसमें Windows 10 plus 8GB RAM, Ryzen 5 processor और 1TB of hard disk और 256GB SSD आती है, तो 256GB जो SSD है, उसका main role आपके operating system या जो भी आप software इंस्टॉल करोगे, C drive में उसको चलाने का होता है, जो की laptop को बहुत fast बना देता है, मैंने क्यों लिया, तो Ryzen 5 जो है in comparison to Intel, बहुत ही fast होता है, और Ryzen 5 के बारे में मेरे को एक मेरे friend ने बताया था, suggest किया था भाई ने के, साहिल भाई, आप laptop लेना चाहते हो, तो Ryzen 5 processor वाला लेना, laptop या desktop जो भी है, because it is a gaming laptop और desktop processor, उस भाई का चैनल का लिंक दिये रहा, भाई का gaming चैनल है, PUBG, mobile और भी बहुत सारे गेम आगे, planned है भाई के, जो की चैनल के अपने live stream एट सेक्टरा हो करेगा, do subscribe the channel, तो डखकन खोलते ही, एक कपड़ा आता है, वो मैंने हटा दिया, Sonic Master की इसमें ब्रेंडिंग आती है, जो की इसका एक audio driver, audio driver system है, कुछ stickers आते हैं, laptop के बारे में, Ryzen, the processor company, उसका sticker आता है, AMD जो graphics इसमें inbuilt है, उसका sticker आता है, बहुत ही अच्छा सा, soft सा इसका keypad है, inbuilt fingerprint sensor है, touchpad में, तो laptop को on करके, देखें, I think इसमें battery नहीं है, let me quickly connect the power adapter, तो अब जब power adapter की बात हमने करी लिए, तो चलो, power adapter का भी आप लोगों को एक look closely, दिखा ही देता हूँ, तो इस type का, इसका pen होता है, जो की इसके charging port में जाता है, यहाँ पे आपको ये वाली cable connect करनी होती है, इसको बड़े ही ध्यान से, अपने 3-pin socket में आपको लगाना है, तो ये power adapter आप्टर आपने connect कर दिया है, अब इसको power on हुआ था, बटन दबा दिया बंद हो रही है, power on करते के साथ सब से पहली चीज़ आपको बहतरीन तरीके से दिखाए देती है, वो एसस का logo और slogan in search of incredible, नहीं चीज़ है मैं तूभी बात कर ले ना, मैं क्यों बढ़ रहा हूँ, तो सबसे बहतरीन चीज़ जो मेरे को इसके keyboard के लगी है, एक full-fledged keyboard है इसका with numerical keys और normal जो पूरा एक keyboard का setup जैसे आपना होता है desktop PC का, तो उसके एसाब से पूरा keyboard जो आम लोगों को मिलता है वो बहुत अच्छी चीज़ है इसकी, 15.6 inches इसकी screen size है, touchpad भी बहुत responsive है, यह आपका normal 2.4 gigahertz और 5 gigahertz वाइफा नेटवर्क टोनों सपोर्ट करता है, Full HD 1080p screen है इसकी, इसको भी हम हटा देंगे यहां से, हमें कोई sticker नीची है laptop, तो जी यह है laptop का look, on होने के बाद, और backlit keyboard की अगर इसकी बात करें, तो इसमें बटन आता है, इसको दबा के आप इसकी brightness set कर सकते हो, तीन mode होते हैं, इसमें एक पहली brightness set यह, दूसरा यह, तीसरा यह, और उसके अलावा आप इसको बंद भी रख सकते हो, यह था आज का वीडियो, Asus Vivobook 15.6 inches, Ryzen 5 processor, तो अगर वीडियो से related कोई भी चीज़ आपको, या laptop से related कोई भी question आप लोगों को पूछना है, आप comment section में जुरूर अपने सोच, विचार, feedback, questions, सब ड्रॉप कर देना, पटक देना, मेरी पूरी कोशिश रहती है, कि मैं एक, एक single single, कले कले नूँ जाके जवाब देवा, तो वो कोशिश पूरी तरह से बनी रहेगी, उसके लाबा वीडियो अच्छा लागा हो, तो लाइक करना, बहुत बहुत धन्यावाज आप लोगते हैं,